नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है तरुण यादव। स्वागत करते हैं आप सभी का हमारे YouTube channel IQ mentor में। दोस्तों, आप जानते हैं कि IQ mentor पर 2006 से लेकर 2020 तक के हुए सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के Previous Year Question को हम लोग सॉल्व कर रहे हैं। ये Previous Year Question Paper दोस्तों आपके संपूर्ण विषयों का होगा, चैप्टर वाइज तरीके से होगा। चैप्टर के भी अंदर हर एक टॉपिक को हम डिस्कस करेंगे, जिस जिस टॉपिक से क्वेश्चन बने हैं, जो क्वेश्चन आए हैं, हर उस क्वेश्चन को हम डिस्कस करेंगे प्रॉपर तरीके से, और आगे क्या नए क्वेश्चन बन सकते हैं उससे रिलेटेड हम उस चीज को भी प्रॉपर तरीके से डिस्कस करेंगे। दोस्तों आज बारी है दोस्तों सेशन नंबर 2 की, और ये सेशन दोस्तों आप लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा। आप किसी भी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप SSC की तैयारी कर रहे हो, आप रेलवेज की तैयारी कर रहे हो, आप UPSSSC की तैयारी कर रहे हो, आप UPSI 2021 की भर्तियों की तैयारी कर रहे हो, उत्तर प्रदेश कांस्टेबल भर्तियों की तैयारी कर रहे हो, शिक्षक भर्तियों की तैयारी कर रहे हो, आप किसी भी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं, ये वीडियो दोस्तों आप लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। आपके प्रतियोगी परीक्षाओं में 80% जीएस के प्रश्न दोस्तों हमारे इसी सेशन से ही बनने वाले हैं। तो दोस्तों इस सेशन को पूरा देखना है, जब तक इस सेशन चलेगा कहीं भी छोड़ करके नहीं जाना है। दोस्तों आज से डेली ये सेशन स्टार्ट हो चुका है ऑलरेडी, इसकी एक वीडियो ऑलरेडी आपको दी जा चुकी है कल, आज बारी है दूसरे वीडियो की, और लगातार बैक टू बैक इस सेशन चलेगा जब तक आपके सभी विषयों का हर एक चैप्टर का आपका Previous Year Question हम आपको करवा नहीं देते हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम एंशिएंट हिस्ट्री यानी कि प्राचीन इतिहास के चैप्टर नंबर 2 वैदिक काल और वैदिक सभ्यता के बारे में डिस्कस करेंगे। इसके Previous Year Question को हम लोग हल करने वाले हैं दोस्तों। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। तो शुरुआत करने से पहले दोस्तों आप लोगों से कहना चाहूंगा कि वीडियो को पूरा देखिएगा, शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा, बहुत कुछ आपको जानने और सीखने को मिलेगा। और अंत में जब आपको वीडियो लगे कि वीडियो आप लोगों के लिए यूजफुल थी, वीडियो आपको पसंद आई है, तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, सभी दोस्तों तक शेयर करना मत भूलिएगा दोस्तों। और अगर आप चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारे आज के इस इंपॉर्टेंट सेशन के हमारे पहले क्वेश्चन के साथ। हमारा पहला क्वेश्चन है दोस्तों, वैदिक आर्यों का प्रमुख भोजन था। क्वेश्चन क्या है दोस्तों? वैदिक आर्यों का प्रमुख भोजन था। चार ऑप्शन है, पहला है जौ और चावल, दूसरा है दूध और इसके उत्पाद, तीसरा है चावल और दालें, चौथा है सब्जियां और फल। ये जो क्वेश्चन है दोस्तों ये आपके SSC मैट्रिक स्तरीय परीक्षा में आया था जो कि 2008 में संपन्न हुई थी। तो इसका सही ऑप्शन क्या होगा? तो दोस्तों वैदिक आर्यों का जो प्रमुख भोजन था वो ऑप्शन नंबर बी था, दूध और इसके उत्पाद क्या थे दोस्तों, बहुत ही प्रमुख भोजन थे, क्योंकि वैदिक आर्यों का जो भोजन था वो दूध, घी, दही आदि का इसमें बहुत ही प्रमुख भोजन था। और अगर हम लोग ऋग्वेद को अगर हम पढ़ते हैं तो ऋग्वेद को पढ़ने के बाद हमें यह पता चलता है कि जो ये आपके वैदिक आर्य थे, ये लोग क्या करते थे, दूध में यौ मिलाते थे। यौ मतलब कि ये जौ को मिलाया करते थे, दूध में जौ को डाल करके वो क्या बनाते थे, खीर बनाया करते थे, ठीक है ना। और इसका उल्लेख आपको कहां मिला है, ऋग्वेद में मिला है। इसके अलावा दोस्तों और आर्य लोग क्या करते थे, तो वो लोग क्या करते थे, जौ का सत्तू बनाते थे और उसको दही में डाल करके मिक्स करके एक स्पेशल टाइप की डिश बनाया करते थे और उस डिश का नाम था करम्भ। क्या था दोस्तों, करम्भ था। तो करम्भ नाम का एक भोज्य पदार्थ वो लोग तैयार किया करते थे। लेकिन दोस्तों जो ऋग्वेद है, ऋग्वेद में कहीं भी चावल और नमक का उल्लेख नहीं दिया है। ध्यान रखिएगा, जो चावल दिया है ऑप्शन में, तो चावल और नमक का इस्तेमाल कहीं भी नहीं दिया गया है। केवल क्या दिया गया है कि वे लोग दूध, घी, दही, मतलब कि दूध और उस, उससे बने उसके उत्पादों का इस्तेमाल किया करते थे। तो आपका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा कि वैदिक आर्यों का जो प्रमुख भोजन था वो दूध और उसके उत्पाद था। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा अन्न मनुष्य द्वारा सबसे पहले प्रयोग होने वालों में से एक था? क्या है क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा अन्य मनुष्य द्वारा सबसे पहले प्रयोग होने वालों में से एक था? चार ऑप्शन है दोस्तों, पहला है यौ, दूसरा है जई, तीसरा है राई, चौथा है आपका गेहूं। तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी कि जौ। ठीक है ना, कि मनुष्य द्वारा सर्वप्रथम जौ का प्रयोग करने के साक्ष्य हमको मिले हैं, इसलिए हम ये कह सकते हैं कि दोस्तों मनुष्य ने सबसे पहले क्या इस्तेमाल किया था, खाने में जौ का इस्तेमाल किया था। और ये क्वेश्चन दोस्तों आपके SSC संयुक्त स्नातक परीक्षा यानी कि SSC सीजीएल टीयर 1 का ये क्वेश्चन है जो कि 2012 में पूछा गया था। चलिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है दोस्तों कि वैदिक लोगों द्वारा किस धातु का प्रयोग सबसे पहले किया गया था। क्वेश्चन है वैदिक लोगों द्वारा किस धातु का प्रयोग सबसे पहले किया गया था। चार ऑप्शन है चांदी, सोना, लोहा और तांबा। तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी तांबा। कि वैदिक लोगों के द्वारा तांबा का प्रयोग सबसे पहले किया गया था, क्योंकि दोस्तों जो ऋग्वैदिक लोग थे, ऋग्वैदिक लोगों के द्वारा सबसे पहले तांबे का प्रयोग किया गया था। और ऋग्वेद में दोस्तों अयस नाम की एक धातु का भी उल्लेख किया गया है। क्या? अयस नाम की एक धातु का भी उल्लेख किया गया है, लेकिन इसकी पहचान अभी तक क्लियर नहीं हो पाई है, मतलब इसकी पहचान अभी तक संदिग्ध है। और कुछ विद्वान दोस्तों इसे तांबा, कांसा और लोहा भी माना करते हैं, लेकिन ऋग्वैदिक आर्य लोहे से तो परिचित नहीं थे, इसलिए लोहा पूरी तरीके से गलत हो जाता है। और सर्वप्रथम किसका प्रयोग माना जाता है, तांबे का माना जाता है। इसलिए ऑप्शन नंबर डी दोस्तों आपका सही जवाब हो जाएगा कि वैदिक लोगों के द्वारा तांबा धातु का प्रयोग सबसे पहले किया गया था। यह क्वेश्चन दोस्तों आपके SSC टैक्स असिस्टेंट की परीक्षा में आया था, जो कि 2007 में संपन्न हुआ था। देन हमारा दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है कि वेद शब्द का अर्थ है। क्या पूछा गया क्वेश्चन कि वेद शब्द का अर्थ है। चार ऑप्शन दिया गया है, ज्ञान, बुद्धिमत्ता, कुशलता और शक्ति। तो दोस्तों जो वेद शब्द का अर्थ है उसका मतलब होता है ज्ञान। क्या होता है दोस्तों? ज्ञान। तो यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो हो जाएगा दोस्तों वो आपका सही जवाब हो जाता है। तो चलिए इसी के साथ दोस्तों बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है कि किन तीन वेदों, क्या है, किन तीन वेदों का संयुक्त रूप से वेद त्रयी कहा गया है? क्या है क्वेश्चन? किन तीन वेदों को संयुक्त रूप से वेद त्रयी कहा गया है? तो दोस्तों चार ऑप्शन दिए गए हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद। दूसरा ऑप्शन कहता है ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। तीसरा ऑप्शन कहता है ऋग्वेद, सामवेद और यजुर्वेद। और चौथा ऑप्शन कहता है दोस्तों यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। ये बहुत ही कंफ्यूजिंग भरा ऑप्शन है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, आपका जो ऑप्शन नंबर सी होगा वो आपका सही जवाब हो जाएगा कि जो ऋग्वेद है, सामवेद है और जो यजुर्वेद है, इन तीनों वेदों को जब हम संयुक्त रूप से कर देते हैं तो इनका संयुक्त रूप क्या कहलाता है दोस्तों? वेद त्रयी कहलाया करता है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद, इन तीनों को दोस्तों क्या बोलते हैं? वेद त्रयी कहा करते हैं। ये दोस्तों आपके एसएससी ऑनलाइन स्टेनोग्राफर की परीक्षा में आया हुआ प्रश्न है, जो कि 13 सितंबर 2017 को द्वितीय पाली में संपन्न हुआ था। चलिए अब हम बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है कि आर्य सभ्यता में मनुष्य के जीवन के आयु के आरोही क्रमानुसार निम्नलिखित चरणों में से कौन सा विकल्प सही है? क्वेश्चन को समझिएगा दोस्तों कि आर्य सभ्यता में मनुष्य के जीवन के आयु के आरोही क्रमानुसार निम्नलिखित चरणों में से कौन सा विकल्प सही है? चार ऑप्शन है दोस्तों, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ, संन्यास। दूसरा ऑप्शन है गृहस्थ, ब्रह्मचर्य, वानप्रस्थ, संन्यास। चौथा ऑप्शन, तीसरा ऑप्शन है ब्रह्मचर्य, वानप्रस्थ, संन्यास और गृहस्थ। चौथा ऑप्शन क्या कहता है दोस्तों? गृहस्थ, संन्यास, वानप्रस्थ और ब्रह्मचर्य। ये दोस्तों आपके एसएससी डाटा एंट्री ऑपरेटर यानी कि डीओ की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है, जो कि 2009 में संपन्न हुआ था। तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास। क्योंकि दोस्तों यही एक सही क्रम था कि बालक पहले ब्रह्मचर्य को अपनाता है, वो गुरुकुल जाता है, शिक्षा प्रदान करता है, फिर उसकी शादी होती है, गृहस्थ जीवन में आता है, फिर वानप्रस्थ जीवन में जाता है, उसके बाद फिर जीवन के अंतिम पल में क्या करता है, वो संन्यास ले लिया करता है। मतलब कि जो हिंदू धर्म है दोस्तों, समझिएगा क्वेश्चन को, इसका पूरा एक्सप्लेनेशन को, कि हिंदू धर्म में मानव जीवन को दोस्तों चार भागों में बांटा गया है, ठीक है ना। चार भागों में बांट करके आश्रम व्याख्या का प्रावधान किया गया है। और हिंदू धर्मशास्त्र क्या है, मनुष्य की आयु 100 वर्ष मान करके प्रत्येक जो आश्रम थे सभी आश्रमों को 25-25 वर्ष की अवधि में निर्धारित कर दिया गया है। जैसे यथा ब्रह्मचर्य के लिए बात करें तो जो आरंभिक अवस्था होती है उसके लिए क्या है, 25 वर्ष है। क्या है मतलब कि ये जो ब्रह्मचर्य जीवन है इसके लिए क्या है दोस्तों, 25 वर्ष की आयु सीमा है। उसके बाद फिर आपका क्या आता है, गृहस्थ जीवन आता है। तो गृहस्थ जीवन दोस्तों आपका 25 वर्ष से 50 वर्ष के हुआ करता है। उसके बाद फिर दोस्तों आपका वानप्रस्थ जीवन आया करता है। तो वानप्रस्थ जीवन दोस्तों आपका कब से कब तक होता है, 50 वर्ष की आयु से लेकर के 75 वर्ष की आयु तक हुआ करता है। फिर आता है संन्यास, जो कि आपके क्या होता है, 75 वर्ष की आयु से लेकर के 100 वर्ष की आयु तक हुआ करता है, ठीक है ना दोस्तों। और इसके बारे में जब जबालो उपनिषद में भी सर्वप्रथम चारों आश्रमों का उल्लेख मिला करता है। तो मानव के जीवन का जो ये जो चार आश्रम है यही इसका सही आरोही क्रम है, ठीक है ना। और 100 वर्ष मनुष्य की आयु को मान करके सभी आश्रमों को 25-25 वर्षों में बांट दिया गया। 25 वर्ष ब्रह्मचर्य, 25 वर्ष गृहस्थ, फिर वानप्रस्थ, फिर संन्यास हुआ करता है, ठीक है। यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका दोस्तों सही जवाब हो जाता है। देन बढ़ते हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा क्या कहता है, कहता है आर्य आर्य आर्यों पूर्वों के साथ अपने संघर्षों में सफल रहे, क्योंकि चार ऑप्शन है दोस्तों। उन्होंने बड़े पैमाने पर हाथियों का प्रयोग किया, दूसरा वे अधिक लंबे और अधिक बलवान थे, तीसरा ऑप्शन कहता है वे एक उन्नत शहरी संस्कृति से थे, चौथा ऑप्शन कहता है दोस्तों उन्होंने घोड़ों के द्वारा चलाए जा रहे रथों का प्रयोग किया था। तो इसका जो सही ऑप्शन जाएगा दोस्तों वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा कि दोस्तों जो आर्य थे ये आर्य पूर्वक साथ अपने संघर्षों में सफल इसलिए होते हैं क्योंकि उन्होंने घोड़ों के द्वारा चलाए जा रहे रथों का प्रयोग किया था, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही जवाब हो जाता है। और ये क्वेश्चन जो होता है दोस्तों ये आपके SSC CHSL ten plus two में पूछा गया सवाल है जो कि 2010 में संपन्न हुई थी। देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि आरंभिक वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था आधारित थी, ठीक है। क्या क्वेश्चन है, आरंभिक वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था आधारित थी। चार ऑप्शन दिया है, शिक्षा पर, जन्म पर, व्यवसाय पर और प्रतिभा पर। तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा कि जो आरंभिक वैदिक काल है इसमें वर्ण व्यवस्था किस पे आधारित थी, व्यवसाय पे आधारित थी। दोस्तों एक ही परिवार के लोग दोस्तों अलग अलग व्यवसाय से जुड़े हुए रहते थे इसी में, मतलब कि जो आरंभिक वैदिक काल था इसमें एक ही परिवार के लोग क्या करते थे, अलग अलग बिजनेस से जुड़े हुए रहते थे। और दोस्तों अगर ऋग्वेद के नौवें मंडल को हम लोग पढ़ें तो ऋग्वेद के नौवें मंडल में दोस्तों एक स्थान पर हमें यह उल्लेख मिलता है कि मेरे पिता वृषज यानी कि वैद्य हैं और मेरी माता क्या है, चक्की चलाने वाली है और मैं एक कवि हूं। मतलब यहां पे कि पिता का व्यवसाय कुछ और है, माता का व्यवसाय कुछ और है और मेरा व्यवसाय कुछ और है। तो मतलब आरंभिक वैदिक काल में क्या होता था दोस्तों कि एक ही परिवार के लोग अलग अलग व्यवसाय को, अलग अलग ऑक्यूपेशन को, प्रोफेशन को अपनाया करते थे। ये क्वेश्चन दोस्तों आपके SSC सीएचएसएल में पूछा गया प्रश्न है जो कि 2010 में संपन्न हुआ था। और इसके अलावा दोस्तों यही प्रश्न SSC स्टेनोग्राफर की परीक्षा में भी पूछा गया है जो कि 2011 में संपन्न हुआ है। तो आप देख रहे हैं क्वेश्चन किस तरीके से जबरदस्त तरीके से रिपीट हो रहा है। चलिए बढ़ते हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है कि ऋग्वैदिक आर्य पशुचारी लोग थे। यह इस तथ्य से पुष्ट होता है कि क्वेश्चन क्या है दोस्तों, ऋग्वैदिक आर्य पशुचारी लोग थे।
तो ये इस तथ्य से, इस तथ्य से पुष्ट होता है कि चार ऑप्शन दिया गया, चार में से सही तथ्य को हमें क्या करना है दोस्तों, चुनना है, ठीक है। तो पहला तथ्य क्या कहता है कि ऋग्वेद में गाय के अनेक संदर्भ हैं। दूसरा तथ्य कहता है कि अधिकांश युद्ध गायों के लिए लड़े गए थे। तीसरा तथ्य कहता है दोस्तों कि पुरोहितों को दिए जाने वाला उपहार प्रायः गाय हुआ करती थी, ना कि जमीन। और चौथा कहता है हमारा उपयुक्त सभी। तो इसका दोस्तों जो ऑप्शन है सही, वो आपका ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा, क्योंकि ये तीन के तीनों ही दोस्तों सही है कि ऋग्वैदिक काल में दोस्तों गाय के बहुत सारे संदर्भ देखने को मिले हैं, गाय को लेकर के बहुत सारे युद्ध भी लड़े गए हैं और पुरोहितों को भी दोस्तों उपहार के तौर पे गाय दी जाती थी। इसलिए ऑप्शन नंबर डी दोस्तों सही हो जाता है, क्योंकि दोस्तों ऋग्वेद में गाय की इतनी चर्चा है कि ऋग्वैदिक आर्यों को मुख्य रूप से पशुचारक हम लोग कहते हैं, ठीक है ना। गायों का दोस्तों ध्यान रखिएगा, ऋग्वेद में गायों का 176 बार उल्लेख मिलता है। कितने बार? 176 टाइम्स उल्लेख मिला करता है और उनके अधिकांश युद्ध दोस्तों गाय को ही लेकर हुए हैं। और ऋग्वेद में दोस्तों युद्ध का पर्याय क्या है? गविष्ठी है। क्या है? गविष्ठी है। और गाय सबसे उत्तम धन मानी जाती थी उस टाइम पे, ठीक है ना। और जहां कहीं भी पुरोहितों को दी जाने वाली दक्षिणा की बात आती थी तो वहां पे लोग क्या करते थे, आमतौर पे गाय को ही दान में दिया करते थे, ठीक है ना। भूमि नहीं देते थे, गाय दिया करते थे। और ऋग्वैदिक लोग दोस्तों गाय चराना, खेती करना और बसने के लिए जमीन पर कब्जा करते रहे होंगे, लेकिन क्या थे कि ऋग्वैदिक कार्य में किसी की भी भूमि निजी संपत्ति नहीं हुआ करती थी, ठीक है ना। वो लोग बस गाय चराने के लिए भूमि का प्रयोग करते थे, खेती करने के लिए भूमि का प्रयोग करते थे और रहने के लिए जमीनों पर कब्जा किया करते थे, लेकिन ऑफिशियल रूप से किसी की भी संपत्ति उस समय भूमि नहीं हुआ करती थी। इसलिए ऑप्शन नंबर डी आपका सही जवाब हो जाएगा। ये क्वेश्चन भी दोस्तों आपके SSC CHSL ten plus two में पूछा गया क्वेश्चन है दोस्तों, जो कि 2010 में संपन्न हुई थी। चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, समझिएगा बात को। <clears throat> आर्यों को एक जाति कहने वाला पहला यूरोपियन कौन था? तो दोस्तों चार ऑप्शन दिया गया है, sir William Jones, H H Wilson, तीसरा ऑप्शन कहता है मैक्स मूलर, चौथा ऑप्शन कहता है जनरल कनिंघम, जनरल कनिंघम, ठीक है। तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों वो कौन हो जाएगा, मैक्स मूलर हो जाते हैं। आर्यों को एक जाति कहने वाला पहला यूरोपियन दोस्तों मैक्स मूलर था। जो मैक्स मूलर महोदय थे दोस्तों, इन्होंने आर्यों का देश मध्य एशिया रोडस बैक्टीरिया को मानते थे। किसको मानते थे? आर्यों का देश किसको? मध्य एशिया को और रोडस बैक्टीरिया को माना करते थे। और मूलर के अनुसार दोस्तों यह था कि जो पामीर के पठार है, यानी कि जो पामीर कनॉट है आपके, पामीर के पठार से ही इंडो ईरानी जाति पूर्व में पंजाब तथा पश्चिम में मेसोपोटामिया की ओर आई थी। क्या थी दोस्तों? जो पामीर के, जो मुझे मूलर कहते हैं कि जो पामीर के पठार से ही दोस्तों जो इंडो ईरानी जाति थी, ये इंडो ईरानी जाति पूरब में अगर जाएं, ईस्ट में जाएं तो दोस्तों पंजाब से आती है, और अगर पश्चिम में जाएं दोस्तों तो मेसोपोटामिया की ओर से आई थी, ठीक है ना।
चलिए अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, समझिएगा बात को। कहता है कि आर्यन जनजातियों का प्राचीनतम बस्ती कहाँ है? तो आर्यन जनजातियों का जो प्राचीनतम बस्ती है वो चार ऑप्शन दिया गया है। पहला है उत्तर प्रदेश, दूसरा बंगाल है, तीसरा सप्त सिंधु है, चौथा क्या है, दिल्ली है। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, सप्त सिंधु हो जाएगा। सप्त सिंधु के बारे में आपको बताऊं दोस्तों, तो दोस्तों सप्त सिंधु का मतलब होता है सात नदियों वाला, ठीक है ना, जिसमें हम लोग सप्त सैंधव के नाम से भी जाना करते थे। वर्तमान में दोस्तों हम लोग पंजाब भी बोला करते हैं। तो दोस्तों जो आर्यन जनजाति थी, इनकी आर्यन जनजातियों की जो प्राचीनतम बस्ती थी दोस्तों वो सप्त सिंधु क्षेत्र में स्थापित हुई थी, जो सिंधु नदी से लेकर गंगा नदी तक विस्तृत थी। कहां से? सिंधु नदी से लेकर के कहां तक विस्तृत थी? गंगा नदी तक विस्तृत थी। इसलिए ऑप्शन नंबर सी आपका सही जवाब हो जाता है। यह क्वेश्चन भी दोस्तों आपके क्या है कि SSC सीजीएल में पूछा गया प्रश्न है, टीयर वन में पूछा गया था, वो जो 2014 में दोस्तों आपके संपन्न हुई थी। चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं हम अपने हमारे आज के नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन सी जनजातीय सभा सामान्य रूप से जनजातीय सरदार यानी कि मुखिया के चुनाव में शामिल हुआ करती थी? ठीक है, तो इसका चार ऑप्शन दिया गया है। पहला है समिति, दूसरा है सभा, तीसरा है गण, चौथा है विधाता। तो मैं चाहूंगा इसका ऑप्शन आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें एक बार। और ये क्वेश्चन जो है दोस्तों ये आपके बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, SSC सीजीएल में पूछा गया क्वेश्चन है, टीयर वन में आया था, जो 2014 में संपन्न हुई थी। तो इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, समिति हो जाएगी, ठीक है ना। ऋग्वेद में दोस्तों समिति का नौ बार उल्लेख मिलता है। कितने बार दोस्तों? नौ बार हमको उल्लेख इसका देखने को मिलता है। और समिति को दोस्तों विश्व अथवा जनसाधारण की आवाज अभिव्यक्त करने वाली संस्था कहा गया है, ठीक है ना। समिति को क्या बोला गया है? विश्व अथवा जनसाधारण की आवाज को अभिव्यक्त, एक्सप्रेस करने वाली एक संस्था बोला गया है। और जो राजा होता था दोस्तों, मतलब कि जो जनजातीय सरदारों के मुखिया हुआ करते थे, तो राजा के निर्वाचन और पुनर्निर्वाचन में इसका महत्वपूर्ण योगदान हुआ करता था। किसका? समिति का हुआ करता था। तो दोस्तों समिति जनजातीय सभा सामान्य रूप से जनजातीय सरदार के चुनाव में शामिल हुआ करती थी। तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही जवाब हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है? राज्याभिषेक समारोह का विवरण क्या है क्वेश्चन? राज्याभिषेक समारोह का विवरण निम्नलिखित में से किसमें किया गया है? चार ऑप्शन दिया गया है। केनोप केनोपनिषद में किया गया है, केनोपनिषद में किया गया है, विष्णु पुराण में किया गया है, या फिर ऐतरेय ब्राह्मण में किया गया है, या फिर अथर्ववेद में किया गया है। चार ऑप्शन है। इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यानी कि थर्ड हो जाएगा कि राज्याभिषेक समारोह का जो विवरण है दोस्तों वो ऐतरेय ब्राह्मण में किया गया है। किसमें? ऐतरेय ब्राह्मण में किया गया है। जो ऐतरेय ब्राह्मण है ये ऋग्वेद ऋग्वेद के शाकल शाखा से संबंध है और ऐतरेय ब्राह्मण में राज्याभिषेक समारोह का विवरण हमें प्राप्त हुआ करता है। किसका? राज्याभिषेक समारोह का विवरण प्राप्त हुआ करता है, ठीक है।
चलिए बढ़ते हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, आइए देखते हैं। कहता है कि वैदिक युग में राजा अपनी जनता से जो कर वसूल करते थे उसे क्या कहते थे? तो दोस्तों चार ऑप्शन दिए गए, बलि, विदथ, बर्मन और कर। तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा कि वैदिक युग में राजा अपनी जनता से जो टैक्स लिया करते थे उस टैक्स को हम लोग क्या बोलते थे, बलि बोला करते थे। ये क्वेश्चन दोस्तों आपके SSC डाटा एंट्री ऑपरेटर की परीक्षा 2008 में आया हुआ प्रश्न है दोस्तों। दोस्तों अब सवाल ये उठता है कि भाई जो बलि इकट्ठा की जाती थी, ये जो टैक्स वसूला जाता था, इसको संग्रहित करने वाले अधिकारी को क्या बोला करते थे? तो दोस्तों जो बलि को संग्रहित करता था, यानी कि जो टैक्स को संग्रहित यानी कलेक्ट करता था, लेता था, उसको हम लोग भागदूत बोलते थे। क्या बोलते थे? भागदूत बोलते थे, ध्यान रखिएगा। जबकि दोस्तों जो संग्रहिता था यानी कि जो कोषाध्यक्ष हुआ करता था वो इसका कार्य संभाला करता था। मतलब ये क्या करते थे कि वैदिक युग में राजा अपनी जनता से जो टैक्स लेते थे उसको हम लोग बलि कहते थे, और बलि को जो संग्रहित करने वाला अधिकारी हुआ करता था उसको हम लोग भागदूत बोलते हैं, और जो संग्रही, संग्रहिता होता था बलि का उसे हम लोग कोषाध्यक्ष बोला करते थे। क्या बोलते थे? कोषाध्यक्ष बोला करते थे। तो ऑप्शन नंबर ए आपका सही जवाब हो जाएगा। चलिए इस साथ बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध गायत्री मंत्र कहां से लिया गया है? तो गायत्री मंत्र कहां से लिया गया है? चार ऑप्शन दिया गया है, यजुर्वेद, अथर्ववेद, ऋग्वेद या फिर सामवेद। तो दोस्तों जो प्रसिद्ध गायत्री मंत्र है दोस्तों ये आपके ऋग्वेद से लिया गया है। कहां से लिया गया है? ऋग्वेद से लिया गया है। ऋग्वेद के दोस्तों तीसरे मंडल से लिया गया है। कहां से? तीसरे मंडल से लिया गया है। और दोस्तों ये जो गायत्री मंत्र है ये सूर्य देव को समर्पित एक मंत्र है। किसको? सूर्य देव को समर्पित एक मंत्र है गायत्री मंत्र आपका, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर जो सी हो जाएगा दोस्तों वो आपका सही जवाब हो जाएगा। चलिए इसी साथ बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है दोस्तों कि भारतीय प्रतीक का उत्कीर्ण सत्यमेव जयते लिया गया है। क्या है? भारतीय प्रतीक पर उत्कीर्ण सत्यमेव जयते लिया गया है। कहां से लिया गया है? चार ऑप्शन दिया गया है, ऋग्वेद से, मत्स्य पुराण से, भगवत गीता से या फिर मुंडकोपनिषद से लिया गया है। तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, मुंडको उपनिषद से लिया गया है, ठीक है ना। जो भारतीय प्रतीक पर जो उत्कीर्ण है सत्यमेव जयते, ये सत्यमेव जयते दोस्तों आपके मुंडकोपनिषद से लिया गया है। ये क्वेश्चन दोस्तों आपके SSC, सीएचएसएल में पूछा गया क्वेश्चन है जो कि 2011 में संपन्न हुआ था दोस्तों। देखिए, और ये जो सत्यमेव जयते है दोस्तों इसका मतलब क्या होता है? तो सत्यमेव जयते का मतलब होता है कि सत्य की ही विजय होती है, सत्य की ही हमेशा जीत होती है दोस्तों, ठीक है।
चलिए अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि निम्नलिखित में से किस विदुषी ने, किस विदुषी ने वाद विवाद में अजेय याज्ञवल्क्य को चुनौती दे दी थी? तो दोस्तों चार ऑप्शन दिया गया, घोषा, अपाला, मैत्रेयी, गार्गी। तो दोस्तों ये जो ऑप्शन नंबर डी है, यानी कि जो विदुषी गार्गी थी, विदुषी गार्गी ने वाद विवाद के लिए, डिबेट के लिए अजेय याज्ञवल्क्य को चुनौती दे दी थी। और ये दोस्तों उस समय बहुत बड़ी बात थी जब महिलाओं को पढ़ाई का कोई अधिकार नहीं दिया जाता था, महिलाओं को शिक्षा से वंचित रखा जाता था। उस जमाने में इस विदुषी गार्गी ने क्या किया था, जो अजेय याज्ञवल्क्य थे इनको उन्होंने चैलेंज किया था दोस्तों, ठीक है ना। और ये जो इनके बीच जो संवाद हुआ करता है, इस संवाद का उल्लेख आपको पता है कहां मिलता है? तो इसका उल्लेख दोस्तों बृहदारण्य उपनिषद में मिलता है। किसमें? बृहदारण्य उपनिषद में मिला करता है दोस्तों इसका उल्लेख, जो इनके बीच संवाद हुआ करता है दोस्तों, ठीक है। चलिए बढ़ते हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है कि प्राचीन भारत में निम्नलिखित में से किस विवाह को विधि सम्मत नहीं माना जाता था? क्या है क्वेश्चन? प्राचीन भारत में निम्नलिखित में से किस विवाह को विधि सम्मत नहीं माना जाता था दोस्तों? तो ऑप्शन नंबर सी जो है दोस्तों गांधर्व विवाह, ये आपका विधि सम्मत नहीं माना जाता था। इसके अलावा दोस्तों आपका दैव विवाह, आर्ष विवाह, ब्रह्म विवाह, ये तीनों ही दोस्तों आपके विधि सम्मत माना जाता था। दोस्तों अगर हम बात करें कि जो आपके विवाह की पुराने जमाने में, तो हिंदू धर्म में दोस्तों विवाह के जो संस्कार हैं वो कितने हैं? सोलह हैं। तो हिंदू धर्म में दोस्तों विवाह के सोलह संस्कारों की बात मानी जाती है। तो प्राचीन भारत में दोस्तों विवाह क्या है दोस्तों, आठ प्रकार के बताए गए हैं। मतलब कि जो हिंदू धर्म है उसमें विवाह के सोलह संस्कार बताए गए हैं, लेकिन प्राचीन भारत में दोस्तों विवाह के आठ प्रकार बताए गए थे। पहला विवाह होता था दोस्तों ब्रह्म विवाह, दूसरा होता था आपका देव विवाह, तीसरा होता था दोस्तों आर्ष विवाह, चौथा होता था क्या प्रजापत्य विवाह, कौन सा प्रजापत्य विवाह होता था, पांचवा होता था गंधर्व विवाह या गांधर्व विवाह, और छठवां होता था दोस्तों आपका असुर विवाह, सातवां होता था राक्षस विवाह, और आठवां होता था दोस्तों आपका पैशाच विवाह। और इन विवाहों में दोस्तों ब्रह्म विवाह, दैव विवाह, आर्ष विवाह को ही दोस्तों विधि सम्मत माना गया है। बाकी के जो पांच प्रकार के विवाह है इनको विधि सम्मत नहीं माना जाता है, ठीक है। चलिए अब हम लोग सॉल्व करते हैं दोस्तों जो आपके अभी कुछ 2016 से 2018 में जो ऑनलाइन एग्जाम में जो पूछे गए क्वेश्चन है इस चैप्टर से, वैदिक सभ्यता से, उन क्वेश्चनों को आइए हम लोग अब हल कर लेते हैं। तो हमारे ऑनलाइन एग्जाम में पूछा गया था दोस्तों कि ऋग्वेद में सबसे प्रमुख देवता कौन है। तो ऋग्वेद में दोस्तों जो सबसे प्रमुख देवता है वो कौन है? इंद्र है, ठीक है। देन हमारा ऑनलाइन में ही पूछा गया था कि उपनिषद पुस्तकें हैं, ठीक है ना, डैश। तो दोस्तों जो उपनिषद पुस्तकें हैं वो आपके दर्शन पर आधारित पुस्तक हैं, ठीक है। फिर एक क्वेश्चन पूछा गया था कि चार जाने माने वर्णों में से सबसे पहले स्थान पे कौन सा वर्ण था? तो दोस्तों आपका ब्राह्मण वर्ण था दोस्तों सबसे जाने माने उच्च स्थान पे। पहले नंबर पे दोस्तों कौन होता था? ब्राह्मण होता था। दूसरे नंबर पे क्षत्रिय हुआ करता था। तीसरे नंबर पे दोस्तों वैश्य हुआ करता था। और चौथे नंबर पे दोस्तों आपके शूद्र हुआ करते थे, ठीक है। उसके बाद एक क्वेश्चन पूछा गया था कि श्रीमद् भागवत गीता किस ग्रंथ का भाग है? तो श्रीमद् भागवत गीता दोस्तों महाभारत ग्रंथ का एक भाग है। किसका? महाभारत का ग्रंथ का एक भाग है। फिर भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ कहा जाता है। क्या दोस्तों भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ कहा जाता है? तो दोस्तों सामवेद को कहा जाता है। एक क्वेश्चन पूछा गया था कि किस वेद में बौद्धिक सॉरी किस वेद में वैदिक युग की प्राचीनतम संस्कृति के बारे में सूचना दी गई है? तो दोस्तों ऋग्वेद में वैदिक युग की प्राचीनतम संस्कृति के बारे में सूचना दी गई है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि जौ, गेहूं, चावल तथा तंबाकू में से किस फसल का ज्ञान वैदिक काल के लोगों को नहीं था? तो दोस्तों वैदिक काल के लोगों को जौ की फसल का भी ज्ञान था, गेहूं की फसल का भी ज्ञान था, चावल की फसल का भी ज्ञान था, लेकिन तंबाकू के फसल की ज्ञान नहीं था दोस्तों, इसलिए तंबाकू आपका सही जवाब हो जाता है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है दोस्तों कि मानव जनजाति या फिर मानव जाति की सबसे पुराना साहित्यिक विरासत कौन सा है? तो दोस्तों मानव जाति का सबसे पुराना साहित्यिक विरासत ऋग्वेद है। कौन सा है? ऋग्वेद है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि चार वेद में से सबसे पुराना वेद कौन सा है? तो चार वेद में दोस्तों सबसे पुराना वेद आपका ऋग्वेद है, ठीक है। देन दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि प्राचीन भारत में लोगों को कितने वर्णों में विभाजित किया गया था? दोस्तों प्राचीन भारत में लोगों को चार वर्ण में विभाजित किया गया था, जो मैंने अभी आपको बताया, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र में, ठीक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नचिकेता और यम के बीच सुप्रसिद्ध संवाद किस उपनिषद में उल्लेखित है? तो दोस्तों नचिकेता और यम के बीच सुप्रसिद्ध संवाद कठोपनिषद में, कठोपनिषद में उल्लेखित है दोस्तों, ठीक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आयुर्वेद, यजुर्वेद, गांधर्व वेद और शिल्पवेद में से कौन सा उपवेद के अंतर्गत नहीं गिना जाता है? दोस्तों जो यजुर्वेद है, ये यजुर्वेद आपका उपवेद के अंतर्गत नहीं गिना जाता। इसके अलावा दोस्तों आपका आयुर्वेद, गांधर्व वेद, शिल्पवेद, ये तीनों ही क्या है दोस्तों? उपवेद हैं, ठीक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि वेद, उपनिषद, पुराण और धर्म सूत्र किस भाषा में लिखे हुए हैं? तो दोस्तों ये सारे के सारे संस्कृत भाषा में लिखे गए हैं, ठीक है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि कौन सा वेद धार्मिक अनुष्ठानों से संबंध रखता है? तो दोस्तों यजुर्वेद जो है दोस्तों वो आपके धार्मिक अनुष्ठानों से संबंध रखता है। देन दोस्तों आज का हमारा नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन कि उपनिषद क्या है? तो उपनिषद दोस्तों एक हिंदू दर्शन का स्रोत है। क्या है? हिंदू दर्शन का स्रोत है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अब हम लोगों ने क्या कर लिया, वैदिक सबकाल और वैदिक सभ्यता से 2006 से 2020।
तक में आपके प्रतियोगी परीक्षाओं में जितने भी प्रश्न पूछे गए थे सारे के सारे प्रश्नों को हमने डिस्कस कर लिया है और ये सारे प्रश्न बहुत जबरदस्त तरीके से रिपीट होते हैं, इसलिए हर एक क्वेश्चन को प्रॉपरली याद जरूर कर लीजिएगा, एक्सप्लेनेशन को ध्यानपूर्वक सुनिएगा। पीडीएफ आपको प्रोवाइड करवा दी जाएगी, कैसे मिलेगी मैं आपको बताता हूं। नीचे दिया गया जो व्हाट्सएप नंबर है इस पर कैपिटल लेटर में JOIN ज्वाइन लिख करके मैसेज करेंगे तो हम आपको अपने WhatsApp group IQ mentor study group में ऐड कर देंगे, जहां पे आपको हमारे सारे वीडियोस के लिंक, सारे वीडियोस की पीडीएफ आपको मिलेगी, साथ ही साथ अपकमिंग वैकेंसीज की डिटेल्स, अपकमिंग एग्जामिनेशन की डिटेल्स और आपकी study material, coaching material, daily के क्विज और बहुत सारी चीजें आपको दी जाती है वहां पे। हमारे इसी ग्रुप में सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोगों को दिया जाता है, तो हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पे भी जुड़िए। और दोस्तों अब आप हमको इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम के सर्च बॉक्स में जाइए, IQ mentor लिखिए, फॉलो कीजिए हमें। वहां भी हमारे पोस्ट के माध्यम से डेली आपको कुछ ना कुछ नया करंट और स्टैटिक से रिलेटेड बहुत कुछ जानने को मिलेगा, जो आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा। सो दोस्तों thanks for watching our video. Video पसंद आई हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, सभी दोस्तों तक शेयर कीजिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आ रहे हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। वीडियो आपको कैसी लगी इसके बारे में कमेंट सेक्शन में लिखना मत भूलिएगा, और आप किस किस टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं ये भी आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। हम आपको हर उस टॉपिक पे वीडियो आपको प्रोवाइड कराएंगे। Thanks for listening us, God bless you my son. जय हिंद, जय भारत।